हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.2 का Question number-1। तो Question number-1 क्या कहता है? Represent these numbers on the number line. यहाँ पे ये दो नंबर दे रखे हैं हमें, इस तरह से इनको हमें नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है। तो यहाँ पे पहले वाले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन फर्स्ट 7/4। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं कि पहले ये चेक कर लेते हैं कि ये किन दो इंटीजर्स के बीच में होगा। वो कैसे चेक करेंगे? 7 को 4 से डिवाइड करके। तो यहाँ पे हम 7 को 4 से डिवाइड कर लेते हैं, 4 वन ज़ा 4, ठीक है। यहाँ पे ये क्या बचेगा? 7 में से 4 जाएगा, 3 बचेगा। अब यहाँ पे देखो ये 3 तो डिवाइड नहीं होगा 4 से, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे डेसिमल लगाना पड़ेगा, तब ये हो जाएगा 0। 4 सेवन ज़ा 28, तब यहाँ पे बचेगा 2। तो अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये 1.7 आ रहा है, और 1.7 क्या होता है हमारा, 1.7 ये जो होता है लेस देन होता है 2 से और ग्रेटर देन होता है 1 से, यानी 1 और 2 के बीच में होता है। तो इसका मतलब हम एक नंबर लाइन बनाएंगे और इसको जो है हम 1 और 2 के बीच में देखेंगे। तो यहाँ पे ये हम मान लेते हैं इस तरह से, ये 0 मान लेते हैं, ये 1 और ये 2, यहाँ पे ये हो जाएगा 1। अब देखो यहाँ पे ये 7/4 है, तो इसका मतलब ये हुआ कि दो इंटीजर के बीच में हमें कितने पार्ट्स करने पड़ेंगे। यहाँ पे डिनोमिनेटर देखते हैं, डिनोमिनेटर क्या है, 4, तो यहाँ पे 4 पार्ट्स करने पड़ेंगे, 1 2 3 4। अब यहाँ पे ये जो 1 है इसको हम क्या लिख सकते हैं, 4/4, ठीक है। 4 को 4 कैंसिल कर देंगे तो ये 1 बचेगा। अब यहाँ पे नीचे 4 है, ऊपर 4 है, 4 से स्टार्ट करेंगे, यानी 4 के बाद क्या आता है 5, तो ये हो जाएगा 5/4, ये हो जाएगा 6/4, ये हो जाएगा 7/4। तो ये हो गया हमारा नंबर। अब आते हैं हम सेकंड वाले पे। तो सेकंड वाला हमारा किस तरह से दे रखा है, माइनस फाइव अपॉन सिक्स। अब यहाँ पे अगर न्यूमरेटर देखें तो ये डिनोमिनेटर से क्या है, छोटा है, और जब भी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होता है, अभी अगर हम सिर्फ नंबर नंबर को देखें तो, तो ये 0 और 1 के बीच में होता है, यानी ये फाइव अपॉन सिक्स जो है ये हमारा लेस देन होगा 1 और ग्रेटर देन होगा 0, 0 और 1 के बीच में होगा। लेकिन चूंकि यहाँ पे ये माइनस लगा है तो इसका मतलब ये माइनस वन और 0 के बीच में होगा। तो हम नंबर लाइन एक बनाएंगे इस तरह से, और यहाँ पे लेंगे माइनस वन और यहाँ पे लेंगे 0।
अब यहाँ पे अगर हम डिनोमिनेटर देखें तो ये क्या है हमारा सिक्स, तो इसका मतलब हम इसके बीच में सिक्स पार्ट्स करेंगे। तो यहाँ पे ये वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, काउंट कर लेते हैं one two three four five six. तो इधर से हम स्टार्ट करते हैं, हमेशा ज़ीरो से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा माइनस वन अपॉन सिक्स, ये हो जाएगा माइनस टू अपॉन सिक्स, ये हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन सिक्स, ये हो जाएगा माइनस फोर अपॉन सिक्स, फिर ये हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन सिक्स। तो यहाँ पे ये है इंटीजर जिसको हमें, ये नंबर है जिसको हमें नंबर लाइन पे शो करना है। उसके बाद में आएगा ये फाइव है, फिर six upon six, six upon six क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा। तो इस तरह से हम रेशनल नंबर को नंबर लाइन पे शो करते हैं। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।